महापुरुषों, बड़े प्यार से कहिए, धन निरंकार जी। महापुरुषों, हजारों वर्ष पहले की बात है। एक बार ऋषि विश्वामित्र जी महर्षि वशिष्ठ जी की हत्या करने के विचार से उनके आश्रम पहुँचे। विश्वामित्र जी थे तो ब्रह्मवेत्ता, परंतु अहम भाव की बुरी तरह शिकार थे। महर्षि वशिष्ठ जी उनके समकालीन थे। उनके पावन पवित्र स्वभाव को ध्यान में रखते हुए लोग उन्हें ब्रह्म ऋषि की उपाधि से विभूषित कर चुके थे। विश्वामित्र जी इस बात को सहन ना कर सके। उन्हें लगा कि यह उनका अपमान है कि लोग उन्हें केवल राजश्री कहें और वशिष्ठ जी को ब्रह्म ऋषि। ईर्ष्या की अग्नि ऐसी भड़की कि उन्होंने वशिष्ठ जी को जान से मार डालने की दिल में ठान ली। एक दिन वह एक छुरा लेकर वशिष्ठ जी के आश्रम में लगे एक वृक्ष पर जा बैठे। उन्होंने अपने आप को पत्तों की ओट से छिपा रखा था। वह पूर्णिमा की रात थी। वशिष्ठ जी अपने कुछ शिष्यों को तत्व की बातें समझाते समझाते उसी वृक्ष के नीचे आ रुके। तब तक आकाश में चाँद निकल आया था। देखते ही देखते चाँद ने अपनी मधुर चांदनी बिखेरनी आरंभ कर दी। चौदहवीं के चाँद की खूबसूरती को देखकर एक शिष्य सहसा बोल उठा, कितना सुंदर है यह चाँद और कितना सुंदर होगा इसे जन्म देने वाला। वशिष्ठ जी ने बड़े सहज भाव से सिर ऊपर उठाते हुए कहा, बेटा, यदि तुम कहीं महान ऋषि विश्वामित्र जी को देख लो तो तुम इस चंद्रमा की सुंदरता को एकदम भूल जाओगे। इस चाँद में तो फिर भी कलंक है, पर विश्वामित्र जी तो हर तरह से निष्कलंक हैं। शिष्य अपने गुरुदेव के मुख से विश्वामित्र जी के लिए प्रशंसा भरे शब्दों को सुनकर चौंक उठे। एक शिष्य ने बड़ी उत्सुकता से गुरुदेव से कहा, महाराज, ऋषि विश्वामित्र जी तो आपके कट्टर शत्रु हैं। हर समय वह आपकी बुराई करते हुए सुने जाते हैं।
गुरुदेव ने उसी सहज अवस्था में उत्तर देते हुए कहा, परंतु उनमें जो गुण हैं वे मुझसे कहीं अधिक हैं। वह महान विद्वान हैं। सच तो यह है कि वह हर तरह से मुझसे श्रेष्ठ हैं। मेरा तो मस्तक उनके चरणों में सदा श्रद्धा से झुक जाता है। वृक्ष पर बैठे बैठे विश्वामित्र जी ने यह वार्तालाप बड़े गौर से सुना। उनका दिल बड़ी तेजी से धड़कने लगा। जिसके वह प्राण लेने आए थे, वह तो उनकी मुक्त कंठ से प्रशंसा कर रहा था। यह जानकर उनके दिल के अंदर जल रही ईर्ष्या की अग्नि एकदम शांत हो गई। फौरन वह नीचे कूद पड़े। छुरे को एक तरफ फेंकते हुए वशिष्ठ जी के चरणों में गिर पड़े और गिड़गिड़ाकर क्षमा मांगने लगे, इतनी तपस्या करने के बाद भी मैं मन से अभिमान और ईर्ष्या को ना समाप्त कर सका। इसी पातक अभिमान के कारण मैं आपके हृदय की निर्मलता को न जान सका। मुझे माफ कर दे महर्षि। वशिष्ठ जी ने विश्वामित्र जी को उठाकर गले से लगाते हुए कहा, उठिए ब्रह्म ऋषि, बहुत हो चुका, अब अधिक संताप ना करें, मुझे आशीर्वाद देने का अवसर दें। विश्वामित्र जी ने बेसुध से होकर पूछा, आप मुझे ब्रह्म ऋषि कह रहे हैं? वशिष्ठ जी ने मुस्कुराते हुए कहा, आपकी विद्वता पर तो पहले से ही संदेह नहीं था। आपके अंदर जो अभिमान का चांडाल मौजूद था, आज आपने उससे भी मुक्ति पा ली। अब आपके ब्रह्मऋषि होने में कैसा संदेह? अभिमान विद्वता को भी कलंकित कर देता है। आत्मिक विकास के लिए विद्वता और विनम्रता का योग आवश्यक है। महापुरुषों, बड़े ही प्यार से कहिए धन निरंकार जी।